वरिंदावन वो जंगे है जहां भगवान कृष्ण ने यहां अपने बच्पन के दिम बिताये थे इस जंगे को प्रेम भूमी के नाम से भी जाना जाता है एक और चीज़ जो लोगों को सबसे ज़ादा आकरशित करती है वो है यहां के भगवान कृष्ण और रादा के बिच बिताया गया वो खूशूरत समय वरिंदावन में उनके प्यार को समर्पित कई मंदिर मुझूद है लेकिन उनमें से एक रहस्या में वन है जिसे निदीवन कहा जाता है एक ऐसी जिंग है जिसके बारे में माना जाता है कि यहां कृष्ण आज भी रास लीला रचाने आते हैं अगर आप धार्मिक परियाटन के शोकीन है तो एक बार मधूरा वरंदवन का प्लान जरूर बनाए यहां मोजूद है निदीवन ये स्तान बेहत पवित्र धार्मिक और रहस्यामी है इस लेक में आज हम आपको बताते हैं कि एक ऐसा कौन सा रहस्य है जो इस जंगे को खास बनाता है आपको ये जानकर आश्चरिय होगा कि विदेशी परियाटक भी इस जंगे की उर खीचे चले आते हैं निदीवन की मानिता है कि यहां आज भी हर रात कृषिन गोपियों संग रास रचाते हैं यही कारण है कि सुबा खुलने वाले निदीवन को संधी आरती के बाद बंद कर दिया जाता है इसके बाद निदीवन में कोई नहीं रहता है निदीवन में दिन में रहने वाले पक्षी भी शाम को होते ही इस वन को छोड़ कर चले जाते हैं। निदीवन के अंदर रंग मेहल है जिसके बारे में मानता है कि हर रोड रात यहां पर राधा और किर्शिन रास रचाते हैं। खाली दातुन कुची हुई और पान खाया हुआ मिलता है। रंग मेहल में भक्त केवल श्रेंगार का सामान ही चड़ाते हैं और प्रशाद सवरूप उन्हें भी श्रेंगार का सामान मिलता है। निधिवन के समीप बने घरों में वन की तरफ खिड़किया नहीं है। इस्तान ने लोगों का माना है कि शाम के बाद कोई इस वन के तरफ नहीं देखता। जिन लोगों ने देखने का परियास क्या है वो अंदे हो गई या फिर पागल हो गई। कुछ लोगों ने वन की तरफ बने खिड़कियों को इटों से बंद कर रखा है। जिससे कोई चाहा कर भी इस वन की तरफ नहीं देख सके। वरिंदा वन में ऐसे कैई बुजुर्ग हैं जो इस वन से जुड़ी कैई रहस्यामी कहानी बताते हैं। झाल